बच्चों, आज हम समझेंगे की और की के प्रयोग का अंतर। ज्यादातर यह देखा गया है कि बच्चे लिखते समय की और की का प्रयोग कहाँ करना है यह बात वे समझ ही नहीं पाते, क्योंकि इसमें क्या अंतर है और इनका प्रयोग कब किया जाता है इसके नियम जो हैं उन्हें पता ही नहीं होते। और यही कारण है कि लिखते वक्त अक्सर ये गलतियां जो हैं वो छोटे बच्चे ही नहीं बल्कि बड़ी जो कक्षाओं में जो बच्चे हैं वो भी अक्सर ये गलती करते हैं। तो आज कुछ बहुत ही सरल नियम हैं, उन्हें समझते हुए आज ये जो की और की का प्रयोग है इसके अंतर को हम अच्छी तरह समझेंगे। और इस वीडियो के साथ ही मैं पीडीएफ का लिंक दूंगी जिसमें कि आपको अभ्यास के लिए वर्कशीट्स भी दिए जाएंगे जो आप डाउनलोड करके उनके प्रिंटआउट्स लेकर के आप स्वयं से भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहला है की। अंग्रेजी में जहां पर भी हम दैट का प्रयोग करते हैं वहां पर अक्सर हिंदी में की का प्रयोग आता है। इसे हम एक सरल वाक्य से समझ सकते हैं। उसने कहा कि वह बीमार है। अब यहाँ पर जहां पर भी की का प्रयोग है, अगर हम इस सेंटेंस को अंग्रेजी में लिखें तो वो कैसे होगा? He said that he is sick. तो जहां पर हमने की का प्रयोग किया है वहां हमने दैट लगाया है। तो ये कहा जा सकता है कि हिंदी में जहां पर भी की लिखा होता है उस जगह पर हम अंग्रेजी में दैट का प्रयोग करते हैं। तो आइए देखते हैं इस की के प्रयोग के साथ कौन-कौन से नियम जुड़े हुए हैं। सबसे पहला है कि प्रयोग कब करें, कब कब हम की का प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहला नियम नंबर एक, रूल नंबर वन, दो वाक्यों को जोड़ने में। जब भी कोई ऐसा वाक्य होता है जिसमें कि एक मुख्य वाक्य हो और दूसरा उस पर आश्रित वाक्य हो, या फिर अगर आप वाक्य को पढ़ें तो आपको ऐसा लगे कि ये दो छोटे-छोटे वाक्यों से मिलकर बना है और उन दोनों वाक्यों को जो जोड़ने का काम कर रहा है वो इस की के द्वारा किया जाता है। आइए हम इसे उदाहरण द्वारा समझते हैं। पहला है, सरोज ने कहा कि वह कल दिल्ली जाएगी। अब यहाँ पर बच्चों देखिए, सरोज ने कहा ये एक वाक्य है और दूसरा वाक्य है वह कल दिल्ली जाएगी, ये दूसरा वाक्य है। तो यहाँ पर इस की का प्रयोग किया जाता है। इसी के साथ दूसरा उदाहरण है, शिक्षक ने बच्चों से पूछा कि आज कौन अनुपस्थित है। यहाँ पर भी शिक्षक ने बच्चों से पूछा, ये पहला सेंटेंस है। दूसरा है आज कौन अनुपस्थित है, ये दूसरा वाक्य है। इन दोनों ही वाक्यों को जोड़ने का काम की कर रहा है। जब दो वाक्यों को जोड़ा जाए तो वहां पर हमें इस की का प्रयोग ही करना है। ये पहला नियम है। आइए देखते हैं दूसरा नियम। दूसरा रूल है क्रिया शब्द के तुरंत बाद। यहाँ पर ये देखने वाली बात है, जब भी कोई सेंटेंस आप बोल रहे हैं या लिख रहे हैं तो वहां पर क्रिया शब्द के तुरंत बाद इस की का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण द्वारा समझते हैं, माँ ने सोचा कि राधा सो चुकी है। यहाँ पर सोचा, सोचा जो है एक क्रिया, सोचने का काम हो रहा है, ये एक एक्शन वर्ड है या वर्ब भी आप इसे कह सकते हैं। तो इस क्रिया के जस्ट बाद हम की का प्रयोग करेंगे। इसके बाद है वह इतनी तेजी से दौड़ा कि गिर पड़ा। यहाँ पर दौड़ना, दौड़ना भी एक वर्ब है, एक्शन वर्ड है, क्रिया है। इसके बाद हम इसकी का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर दूसरा रूल है क्रिया शब्द के तुरंत बाद इसकी का प्रयोग करते हैं, या फिर आप बोलचाल की भाषा में यह भी कह सकते हैं कि काम वाले शब्द के बाद हम की का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं तीसरा रूल। तीसरा रूल है या के स्थान पर इसका प्रयोग होता है। इंग्लिश में जब हम और लिखते हैं, किसी दो चीजों में जब तुलना की जाती है या किसी दो चीजों में चुनाव किया जाता है तो वहां पर भी हम इस की का प्रयोग करते हैं। तो आइए देखते हैं तीसरा रूल क्या है। दो वस्तुओं में जब एक को चुनने का समय हो तब हम इसकी का प्रयोग करेंगे। इसके उदाहरण हैं, आप क्या लेंगे, चाय की कॉफी। तो यहाँ पर इन दोनों में से जो मेहमान हैं उन्हें चुनाव करना है कि उन्हें चाय पीना है कि कॉफी। तो यहाँ पर ये जो की आया है यहाँ पर हम इसे या भी लिख सकते हैं। अगर सेंटेंस में की ना लिख करके या लिखा जाए तभी भी ये सेंटेंस जो है, ये वाक्य है, सही होगा। और अंग्रेजी में इसे हम और से दर्शा सकते हैं। दूसरा उदाहरण है, तुम्हें कौन सी साड़ी पसंद है, लाल की पीली। तो यहाँ पर लाल और पीली में से एक साड़ी का चुनाव करना है, तो यहाँ पर भी दोनों में से किसी एक को चुनने की बात है, यहाँ पर भी बीच में की का प्रयोग आएगा। इसके बाद जो चौथा रूल है वो है कहाँ पर की का प्रयोग नहीं होता है। अब यहाँ पर कहाँ पर नहीं होता है इस चीज को याद रखना है आप लोगों को। वाक्य के अंत में कभी भी प्रयोग नहीं किया जाता, वाक्य के अंत में कभी भी इस की का प्रयोग नहीं किया जाता। तो आपने देखा किस तरह से जो पहले के जो तीन रूल थे और कहां पर इसका प्रयोग नहीं होता है, इस रूल को मिलाकर की के प्रयोग के चार रूल आज हमने जाने। आइए देखते हैं अब की का प्रयोग कहाँ किया जाता है। की का प्रयोग कब करें, ये बताना भी यहाँ जरूरी है कि की का जो प्रयोग है वो अंग्रेजी में किस तरह से होता है। जब भी हम किसी से संबंधित कोई बात कहते हैं, किसी से किसी से संबंधित किसी चीज के बारे में बात करते हैं, तो उस वक्त हम एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। राधाज, मोहन्स, तो यहाँ पर जैसे कि मोहन की किताब, राधा की बहन, तो यहाँ पर मोहन की किताब की बात हो रही है, राधा की बहन की बात हो रही है। तो यहाँ पर अंग्रेजी में जहां भी एपोस्ट्रोफी एस लगता है वहां पर इस की का प्रयोग किया जाता है। अब इसे हम नियम के हिसाब से पढ़ते हैं। पहला नियम है नाम वाले या संज्ञा शब्द के बाद की का प्रयोग होता है। यहाँ पर नाम वाले, नाम वाले यानी संज्ञा शब्द, जिन भी चीजों के हमने नाम रखे हैं, नाम दिए, चाहे वो किसी वस्तु का नाम हो, किसी व्यक्ति का नाम हो, किसी फल का नाम हो, किसी शहर का नाम हो, इन सारी ही चीजों को जिनको हमने नाम दिया है, वाक्य में अगर ये शब्द आ रहे हैं, नाम वाले या संज्ञा शब्द आ रहे हैं, तो उनके बाद हमेशा की का प्रयोग किया जाता है। इसे हम और अच्छी तरह उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। उदाहरण है, पहला है सुजाता की बहन आ रही है। अब आपने देखा सुजाता संज्ञा शब्द है और इसके बाद जिस की का प्रयोग हम करेंगे वो होगा की, तो सुजाता की बहन। दूसरा है बस की टिकट बहुत महँगी है। यहाँ पर बस की टिकट बहुत महँगी है, बस भी एक संज्ञा शब्द है, जातिवाचक संज्ञा में आता है तो ये एक संज्ञा शब्द माना जाता है और इसके बाद हम की का प्रयोग करते हैं। आइए देखते हैं दूसरा नियम। दूसरा नियम है की के बाद हमेशा स्त्रीलिंग शब्द होता है। अब इसे भी आपको याद रखना है, की से पहले संज्ञा वाले शब्द या नाम वाले शब्द, लेकिन की के बाद हमेशा जो शब्द आएगा वो स्त्रीलिंग शब्द होगा। इसे उदाहरण द्वारा हम समझते हैं। माँ की साड़ी अलमारी में रख दो। साड़ी की के पहले संज्ञा शब्द है, लेकिन की के बाद का भी हमें देखना है। की के बाद जो भी शब्द आएगा वो हमेशा स्त्रीलिंग होना चाहिए। तो यहाँ पर साड़ी जो है वो एक स्त्रीलिंग शब्द है। दूसरा उदाहरण है फलों की टोकरी नीचे गिर गई। फलों की टोकरी, टोकरी भी एक स्त्रीलिंग शब्द है। तो आइए देखते हैं रूल नंबर थ्री, सर्वनाम के साथ की का प्रयोग होता है। कुछ सर्वनाम है, सभी सर्वनामों के साथ की का प्रयोग नहीं होता है, कुछ सर्वनाम है जिनके साथ की का प्रयोग संभव है। और जब भी सर्वनाम के साथ जिस की का प्रयोग होगा वो हमेशा की होगा, की का प्रयोग कभी नहीं होगा। तो यहाँ पर देखते हैं कौन से ऐसे सर्वनाम है जिनके साथ की का प्रयोग किया जाता है। तो वो है उसकी बहन कक्षा में प्रथम आई है। यहाँ पर उस जो है वो एक सर्वनाम है, इस सर्वनाम के साथ की का प्रयोग आएगा। दूसरा है उनकी बेटी का कल विवाह था। यहाँ पर उन, उन जो है वो एक सर्वनाम शब्द है और उसके साथ फिर से की का प्रयोग लगा करके हम इसे उनकी बना सकते हैं। तो यहाँ पर सर्वनाम के साथ भी हमेशा की जो है उसका प्रयोग किया जाता है। तो ये था रूल नंबर थ्री। आइए देखते हैं अगला रूल। चौथा रूल है वाक्य के अंत में भी की का प्रयोग होता है। जैसा कि हमने इससे पहले वाला जो छोटी ई के साथ जो लगी हुई जो की है उसका प्रयोग वाक्य के अंत में कभी भी नहीं किया जाता, लेकिन यहाँ पर की का प्रयोग वाक्य के अंत में भी किया जाता है। आइए देखते हैं ऐसे कौन से वाक्य हैं। पहला उदाहरण, उसने बहुत मेहनत की। तो यहाँ पर लास्ट वाला जो की है वो ये वाला की आएगा। दूसरा है, क्या तुमने अपनी पढ़ाई पूरी की?
तो यहाँ पर भी जो की है वो इस की का प्रयोग ही हम वाक्य के अंत में करेंगे। तो ये थे चार नियम जिनको याद रख करके हम की और की की गलती को सुधार सकते हैं। अब यहाँ पर यदि आप इन चार चार नियमों को याद ना रखना चाहें तो एक सिंपल सा एक रूल है जिसे याद रख करके आप की और की की जो मिस्टेक है या जो गलती है उसे हमेशा सुधार सकते हैं, कभी भी वो गलती आप नहीं करेंगे। तो आइए देखते हैं वो कौन सा नियम है। नाम वाले संज्ञा शब्द के आगे की लगता है और काम वाले या क्रिया शब्द के आगे की लगता है। अगर यहाँ पर इन दो नियमों को ही सिर्फ अगर आप याद रखेंगे तो कभी भी आप की और की में गलती नहीं करेंगे। इसका प्रयोग देख लेते हैं। रमेश की, ये एक संज्ञा शब्द है, इसके आगे की का प्रयोग। बस की, घर की, बिल्ली की, गाय की। तो यहाँ पर रमेश की बहन बीमार है, बस की टिकट बहुत महँगी है, घर की दीवार टूट गई, बिल्ली की घंटी खुल गई, गाय की रस्सी मुझसे छूट गई। तो ये सारे जो शब्द हैं संज्ञा वाले शब्द के आगे की का प्रयोग किया गया है। उसी तरह से दूसरा जो नियम है, काम वाले या क्रिया शब्द के आगे की का प्रयोग। तो यहाँ पर हमेशा की से पहले क्रिया शब्द आना चाहिए। कहा कि, रमेश ने कहा कि वह आज विद्यालय नहीं जाएगा, कहा एक क्रिया शब्द है। दूसरा पूछा कि, मास्टर जी ने पूछा कि क्या तुम आज अपना गृह कार्य पूरा करके लाए हो। तो यहाँ पर पूछा, कहा क्रिया शब्द है। इसी तरह से सिखाया कि, माँ ने सिखाया कि यह सवाल कैसे करते हैं, सिखाया फिर से क्रिया शब्द है। उबाला की, जैसे ही मैंने दूध उबाला कि वह फट गया, उबाला क्रिया शब्द है। मैंने चाहा कि उसकी पूरी मदद करूँ, चाहा यह भी एक क्रिया शब्द है। तो यहाँ पर सिर्फ इन दो नियमों को याद करके भी आप की और की की जो गलती है उसे सुधार सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इस की और की से संबंधित वर्कशीट्स मिल जाएँगे, ताकि आप उन्हें डाउनलोड करके उसके प्रिंट लेकर के आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पर 10 और अभ्यास वाक्य मैंने बनाए हैं, उन्हें हम देखते हैं कि उसमें कौन से की और की का प्रयोग किया जाएगा। ट्रेन डैश सीटी सुनते ही यात्री बैठ गए। तो ट्रेन एक संज्ञा शब्द है, ट्रेन की सीटी। दूसरा है माँ का कहना है कि, यहाँ पर छोटी ई वाली की आएगी। माँ का कहना, कहना जो है एक क्रिया शब्द है, कहना है कि मुझे पूरा ध्यान पढ़ाई पर देना चाहिए। तीसरा सेंटेंस है मास्टर जी डैश बात सुनकर सभी खड़े हो गए। मास्टर जी एक संज्ञा शब्द है, मास्टर जी संज्ञा के बाद की का प्रयोग आएगा। मास्टर जी की बात सुनकर सभी खड़े हो गए। चौथा है लालची कुत्ते ने देखा कि, देखा एक क्रिया शब्द है, इसके आगे हमेशा छोटी ई की मात्रा वाला की आएगा। लालची कुत्ते ने देखा कि सामने हड्डी पड़ी है। पांचवा है होली डैश सुबह सभी मस्ती में थे। होली एक संज्ञा शब्द है, त्योहार का नाम है। होली की तो इसीलिए यहाँ पर बड़ी ई के साथ वाला की आएगा। होली की सुबह सभी मस्ती में थे। आगे का सेंटेंस कुछ इस तरह से है, माँ क्या आपने आज पूजा की। यहाँ पर बड़ी ई वाला की आएगा। पूजा जो है एक संज्ञा शब्द है। और यहाँ पर एक और नियम मैंने बताया था, किसी भी वाक्य के आखिरी में की नहीं आता है, बल्कि की, बड़ी ई वाला की ही हमेशा प्रयोग किया जाता है। और इसे समझने का सबसे और आसान तरीका है कि इससे पहले जो है संज्ञा शब्द होना चाहिए। पूजा एक संज्ञा नाम वाला शब्द है, संज्ञा शब्द है। नेक्स्ट है गीता डैश किताब यहीं छूट गई। गीता संज्ञा शब्द है, इसके आगे हमेशा बड़ी ई वाला की ही आएगा। गीता की किताब। इन दोनों सेंटेंसेस में की और की दोनों का ही प्रयोग आप देखेंगे। देखिए, मैं बाजार डैश ओर जा रहा था, बाजार संज्ञा शब्द है तो यहाँ पर बड़ी ई वाला की। मैं बाजार की ओर जा रहा था कि जा रहा था कि रास्ते में शर्मा जी मिल गए। राकेश ने कहा, यह है क्रिया शब्द कहा कहना, तो इसके आगे की। राकेश ने कहा कि उसे आज ही छुट्टी चाहिए, लेकिन बॉस की मर्जी कुछ और थी। बॉस, बॉस एक संज्ञा शब्द है, तो यहाँ पर इसके बाद बड़ी ई वाला की आएगा। इसके बाद है मंदिर डैश घंटी सुनते ही बच्चे दौड़ पड़े। मंदिर एक संज्ञा शब्द है, संज्ञा शब्द के बाद बड़ी ई के साथ वाला की आएगा। मंदिर की घंटी सुनते ही बच्चे दौड़ पड़े। तो बच्चों, आशा है की और की के जो कुछ रूल्स मैंने आज बताए हैं और जो एक शॉर्टकट बताया है आपको, उस चीज को याद रख करके अब आप कभी भी लिखते समय की और की की जो गलती है वो नहीं दोहराएंगे। तो इसके साथ ही आज का ये वीडियो खत्म होता है। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।